दोस्तो फाइनलि आज रेल मी ने लॉंच कर दे हैं रेल मी 2 स्मार्टफोन को इंडियान मर्केट में और ये स्मार्टफोन दोस्तो रेल मी 1 का एक सक्षेसर स्मार्टफोन है जिसके अंदर आपको बहुत सारी इंप्रूमेंट्स देखने हूं मिलेंगा रेल मी 1 के कमपरेजन में यहां में दोस्तो रेल मी 2 के अंदर आपको फिंगर प्रिंट स्कानर डूल कैमरा साथ में एक नॉच डिस्प्ले भी देखने हूं मिलेगा जो कि रेल मी 1 में मिसिंग था इसले दोस्तो रेल मी 1 के तरह भी रेल मी 2 अभी बहुत पप्लर होने वाले इंडियान मर्केट म पर दोस्तो इस स्मार्टफोन को लेने से पहले आपको इस स्मार्टफोन के कुछ मेजर प्रोज और कॉन्स के बारे में मालूम होना चाहिए सबसे फएले दोस्तो हम बात करने के Realm 2 परोज के बारे में दोस्तो इस स्मार्टफोन का जो पहला परोज है वो है इस स्मार्टफोन की डिजयन यहांपे आपको फ़स्तो ठोड़ागेक सीधितना की लुक देते हैं इसलिए दोस्तों ये फोन बहुत हालका लग रहा है हाथ को और इस फोन की इनन फिल भी बहुत अच्छा है और एक दोस्तों इंपोडन बात है कि हमें Realme 2 के अंदर इस बार नॉच टिस्प्ले देखने हो मिलते है जो कि 2018 का एक लैटेश ट्रेंड है इसलिए दोस्तों ये फो दोस्तों यहां पे Realme 2 के अंदर आपको ज्यादा बैटरी वैक अप देखने हो मिलेगा Realme 1 के कंपारिजन में साथ में दोस्तों अगर आप एक काजुआ लिए उजरे तो डिफिने लिए आपको इस फोन में टू डेज का बैटरी वैक अप आसानी से मिल जाएगा और इस फ अगर दोस्तों लो लाइट फोटोज की बात करें तो आप हमें देख सकते है रियल्मी 2 का लो लाइट फोटोज डियल्मी 1 से स्क्लाइटली बेटर है और यहाँ पे ज़्यादा डिटेलिंग के साथ थोड़ा सा ब्राइटर इमेज देखने हो मिला है रियल्मी 2 के अंदर इसके बाद दोस्तों जो अगला प्रोज हो है स्पार्टफोन की सीम स्लोट को लेके यहाँ पे दोस्तों रियल्मी 2 के अंदर भी हमें रियल्मी 1 के तरह त्रिपल सीम स्लोट देखने हो मिलते है जिसके अदर हम एक साथ टू सीम विधन माइक्रो इस्डी काड को आराम से यूज कर पाएंगे पर दोस्तों जैसे कि यह फोन क्वालकॉम स्टापड़न का 450 प्रोस्तर के साथ आते है इसलिए दोस्तों हमें इस फोन में डुआल भूल्टी का सपोर्ट देखने हो नहीं मिलेगा रियल्मी 1 के तरह पर दोस्तों आप एक अच्छी बात है कि हमें इस फोन में एक डेडिकेटड माइक्रो इस्डि काड स्लोट मिल ला है तो दोस्तों अगर आप इस फोन की बेस बेरेंट जो की 9,000 रुपीज में आता है 3 प्लस 30 रुजी बेरेंट वह भी लेते हैं तो आपको स्टूरेज की रिलेटेड कोई भी इसू नहीं आएगा इसके बाद दोस्तों जो अगला प्रोजे हो ही स्मार्टपून की सॉप्ट्वेर और सेंस मिलता है यहां पर दोस्तों इस फोन के अंदर रेज टू वेक अप फिचर भी दिया गया है अगर आप इस फोन को डेक्स रेज करेंगे तो यह आप्टोमेटिकली अनलोग हो जाग है जो कि एक बहुत अच्छी बिचरे अगर दोस्तों सेंसर की बात करें तो एक बहुत के अंदर अब दोस्तों बात करते हैं रियल्मी 2 के कुछ मेजर कौंट्स के बारे में दोस्तों इस स्मार्टफोन का जो पहला कौन है वह स्मार्टफोन की डिस्पले को लेके यहां पे दोस्तों रियल्मी 2 के अंदर हमें मिलता है HD प्लॉस रियल्मी 2 के अंदर हमें मिलता ह है इसलिए दोस्तों आपको realme 2 में कम pixel density देखने हो मिलेगा realme 1 के comparison में साथ में अगर आप जायदर high quality videos and high quality content देखते हैं और बहुत high graphics game खेलते हैं तो आपको realme 2 का display थोड़ा सा disappointing लगेगा क्योंकि इसका resolution HD plus है पर दोस्तों अगर आप एक casual user तो आपको हैं पर कोई भी problem नहीं होगा और एक दोस्तों important बात है कि अगर आप realme 2 को direct sunlight पे use करेंगे तो आपको इसका display का brightness बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा इसके बाद दोस्तों जो अगला काने वह स्मार्टफोन की प्रोसर को लेके यहांपे दोस्तों हमें realme 2 के अंदर मिलते है qualcomm strapdown का 450 octa-core प्रोसर जिसका clock speed है 1.8 GHz दुसरी तरफ दोस्तों हमें realme 1 के अंदर मिला था mediatek का helio P60 जो की बहुत ही powerful प्रोसर था तो दोस्तों definitely हमें realme 2 का प्रोसर इतना अच्छा नहीं होने वाला है realme 1 के comparison में क्योंकि दोस्तों qualcomm strapdown 450 के comparison में mediatek का helio P60 बहुत powerful प्रोसर है क्योंकि दोस्तों यह प्रोसर qualcomm strapdown 660 के comparable है तो definitely दोस्तों हमें realme 2 के अंदर hardware के बामले में थोड़ा सा downgrade कर दिया है realme 2 को पर यहां पे दोस्तों अगर आप ए casual user तो आपको कोई भी major issue देखने हो नहीं मिलेगा पर दोस्तों अगर आप slightly heavy use करेंगे इस phone को तो आपको थोड़ा बहुत lag देखने हो मिल सकता है अगर दोस्तों gaming performance के बात करें तो definitely आपको realme 2 में इतना अच्छा gaming performance देखने हो नहीं मिलेगा realme 1 की comparison में क्योंकि realme 1 का GPU बहुत advanced है realme 2 के Arduino 506 GPU से तो definitely दोस्तों आपको realme 1 में slightly gaming देखने में अच्जर्ट करना होगा और यह प्रोस्तों है Qualcomm Snapdragon 400 series प्रोस्तों है इसले दोस्तों आपको इस फोन में बहुत low graphics में game खेलना होगा तो definitely अगर आप एक gamer है तो आपको यहांपे थोड़ा problem आ सकता है इसके बाद दोस्तों अगला करन realme 2 के build quality को लेके हमें दोस्तों realme 1 के अंदर एक fiber glass body design देखने हो मिला था और हमें realme 1 में कोई भी skin protection जैसे की corning colors का protection देखने हो नहीं मिला था इसले दोस्तों realme 2 के अंदर हमें ओही same fiber glass body design देखने हो मिला है और यहांपे हमें कोई भी skin protection जैसे की corning colors का protection या dragon tail glass का protection देखने हो नहीं मिला है इसले दोस्तों अगर आपके हाँस से बार बार phone गीर जाता है तो आपको इस phone को बहुत safely यूज़ करना होगा पर दोस्तों हमें अच्छी बात है कि हमें realme के तरब से इस phone की box में एक case और एक screen protector भी देखने हो मिलता है इसके बाद दोस्तों अगला कान है वह है smartphone की fast charging and charging port को लेके यहां पर दोस्तों हमें realme 2 के अंदर मिलता है 4,230 मिलियांबर की lithium-ion battery जिसको चार्ज करने के लिए almost 2.5 से 3 वार लग जाएगा क्योंकि दोस्तों हमें इस phone के अंदर fast charging का support देखनों नहीं मिलता है और हमें इस phone में old micro USB port देखनों मिलता है पर दोस्तों इस price range के अंदर fast charging ना होना भी कोई भी बड़ी इसु नहीं है क्योंकि दोस्तों most of the smartphone इस price range के अंदर fast charging support के साथ नहीं आता है पर दोस्तों अगर आपका fast charging main priority है तो definitely यह आपके लिए एक major con हो सकता है तोस्तों इस था complete list of pros and cons realme 2 smartphone का अगर दोस्तों मैं इसको quickly sum up करूँ तो realme 2 एक बहुत अचा smartphone में battery and design का मामले में यहाँ पर दोस्तों हमें 4,430 million पर के battery देखनों मिलता है साथ में इस phone के अंदर हमें notch display और बहुत अचा back design भी देखनों मिलता है तोस्तों अगर आपका main priority battery and design है तो definitely यह smartphone आपके लिए है और इस smartphone के अंदरा में dedicated microSD card slot मिल ला है जो कि again ही इस phone के एक plus point है पर दोस्तों अगर आपके लिए display clarity बहुत matter करते है और आपके लिए performance एक main priority है तो आपको realme 2 में थोड़ा problem आ सकते है पर दोस्तों अगर आपके casual user हो तो आपको यह हम पे कोई भी issue देखने हो नहीं मिलेगा तोस्तों यह था complete pros and cons and complete review realme 2 smartphone का मेरे सबसे दोस्तों realme 2 smartphone एक best value for money smartphone है 9000 price bracket में क्योंकि दोस्तों हमें इस phone के दर बहुत अचा design camera और बहुत अचा battery भी देखने हो मिलते है साथ में दोस्तों इस phone की processor भी video कर है अगर आप ए casual user है तो आपको हम पे कोई भी issue देखने हो नहीं मिलेगा day to day usage में साथ में दोस्तों इस phone के अंदर आपको मिलते है dedicated microSD card slot तो अगर आप इस phone की base parent भी लेते हैं तो आपको storage के related कोई भी issue नहीं होगा तो उस्तों बस इस video में इतना ही अगर आपके लिए realme 2 के cons बहुत important है तो definitely आपको इस smartphone नहीं खरिना चाहिए पर दोस्तों अगर आप इस smartphone की cons को manage कर सकते हैं तो definitely realme 2 एक बहुत अच्छा smartphone है इस prices के अंदर आपके लिए तो उस्तों ये था complete वीडियो अगर दोस्तों आपको इस video helpful और informative लगाओ तो इस video को like करने है साथ प्लीज शेयर करदेना अगर आपके मन में कोई भी सवाल या कोई भी सजाओ realme 2 के regarding या किसी और topic के regarding तो आप नीचे comment करदेना मैं आपके reply जरूर दूँगा लास्टन दोस्तों ऐसे ही लाटेस टेक्नोजी रेटेड वीडियो इसके लिए आप हमर चानल को सब्सक्राइब करने साथ सब बेल आइकोन को भी प्रेस करदना जैहिन